सर्दियों के मौसम में soup पीना हर किसी को बहुत पसंद आता है और soup पीने से ना ही हमारा सिर्फ मूड इन्हांस होता है, बल्कि हमारे गले को भी काफी राहत मिलती है। सर्दियों के मौसम में होने वाले वेदर चेंज की वजह से हम में से बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनका गला खराब हो जाता है। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही यूजफुल और बहुत ही टेस्टी soup की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है एक पैन। पैन में मैंने डाला है थोड़ा सा बटर। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एकदम स्लो फ्लेम पे बटर को मेल्ट कर लीजिए और सबसे पहले आप डालिए करीब एक बड़ा चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन की करीब 20 कलियां और उसके बाद दो इंच घिसे हुए अदरक। इन सारी चीजों को अच्छी तरीके से फ्राई कर लीजिए। इन सारी चीजों के अच्छी तरीके से फ्राई होने के बाद आप इसमें ऐड कर दीजिए दो मीडियम साइज के बहुत ही बारीक कटे हुए प्याज। इन सारी चीजों को बहुत ही अच्छी तरीके से चला लें। सारी चीजों को आप ध्यान रखें कि मीडियम फ्लेम पे ही चलाएं और साथ ही साथ इसमें ऐड कर दें आप नमक। ध्यान रखें आपको इसमें आगे चल के सॉसेस भी ऐड करने हैं, इसलिए नमक की क्वांटिटी काफी बैलेंस्ड रखें। तो दोस्तों, सारी चीजों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लें और साथ ही साथ इसमें दो बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता ऐड कर दें। हम बना रहे हैं कोरिएंडर, गार्लिक और अनियन soup. इन सारी चीजों को करीब तीन से पांच मिनट तक आप मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरीके से पका लें। लगातार बीच-बीच में चलाते रहें जिससे कि हमारा जो मिक्सचर है वो बॉटम पे ना पकड़े। सारी चीजों को अच्छी तरीके से चलाने के बाद आप इसमें ऐड कर दें करीब ढाई कप पानी, यानी कि टू एंड हाफ कप पानी आपको इसमें ऐड करना है। एक बार फिर से इन सारी चीजों को अच्छी तरीके से मिक्स कर दीजिए। बार बार मिक्स करने से क्या होगा कि जो इसमें अनियन है और बाकी की जो भी चीजें हैं वो इसमें अच्छी तरीके से इसमें मैश होती जाएंगी, जिससे कि उनके जूसेस जो है वो पानी में आएंगे और आपके soup का टेस्ट काफी इन्हांस होगा। सारी चीजों को एक बार करीब तीन से पांच मिनट तक फिर से बॉईल होने को रख दें और उसके बाद आप इसे ऐसे लगातार थोड़ा सा मिन्स कर लें स्पैचुला की हेल्प से। आप देख सकते हैं कि जो हमारे इंग्रेडिएंट्स हैं वो काफी अच्छी तरीके से बॉईल हो गए हैं। और दूसरी तरफ एक कटोरी में आपको लेना है एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर और कॉर्नफ्लोर में मिलाना है आपको करीब पांच बड़े चम्मच पानी। इसका एक अच्छी सी स्लरी रेडी कर लें। लगातार अच्छी तरीके से मिलाते रहना जरूरी है। कॉर्नफ्लोर डालने से हमारा जो soup है वो एक बहुत ही अच्छी कंसिस्टेंसी में आ जाता है, जिससे कि soup लिक्विडाइज नहीं लगता है और soup में आ जाती है एक बहुत अच्छा सा फ्लो, एक बहुत अच्छा सा ग्लेज भी soup में कॉर्नफ्लोर की वजह से दिखता है। तो ये देखिए स्लरी हमने रेडी करके रख ली। चलो दूसरी तरफ चेक कर लेते हैं कि हमारा जो मिक्सचर है वो कितना रेडी हुआ है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, हमारा मिक्सचर काफी अच्छी तरीके से खौल रहा है, ये अच्छी तरीके से बॉईल हो गया है। और यहाँ पे हम मैंने इसमें ऐड कर दिया एक छोटा चम्मच सोया सॉस और साथ ही साथ एक बड़ा चम्मच ग्रीन चिली सॉस।
और उसके बाद दो बड़े चम्मच टमाटो केचप। आप यदि आप टोमेटो केचप यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप इसमें एक छोटा चम्मच चीनी ज़रूर ऐड करें। चीनी ऐड करने से soup का जो टेस्ट है वो एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल बनता है। और एक बार फिर से इसे करीब दो मिनट तक बॉईल होने दें। और बॉईल हो जाने के बाद हमने जो कॉर्नफ्लोर की स्लरी रेडी की है वो थोड़ा थोड़ा सा करते हुए आप ऐसे चारों तरफ़ घुमाते हुए जो स्लरी है आप इसमें मिक्स कर दें और स्पैचुला की हेल्प से इसे खूब अच्छी तरीके से स्टर कर दें। और एक बार फिर से इसमें करीब दो मिनट तक बॉईल होने दें। आप देख सकते हैं कि जो हमारा soup है वो एक अच्छी सी कंसिस्टेंसी पे पहुँच गया है और हमारा soup हो गया है रेडी। तो चलिए गैस को कर देते हैं ऑफ और इसकी कर लेते हैं अच्छी सी प्लेटिंग। आप अपने मनपसंद soup के बोल में इसे प्लेटिंग कर सकते हैं और यहाँ पे मैं इसे गार्निश कर रही हूँ बारीक कटे हुए स्प्रिंग अनियंस के साथ। तो लीजिए दोस्तों, हमारा soup एकदम रेडी है। देखा है ना, एकदम आसान, बहुत ही टेस्टी लगता है और साथ ही साथ हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत अच्छा है। तो गाइज आशा करती हूँ वीडियो जरूर पसंद आई होगी। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।